Hello students, next हम देखेंगे एग्जाम्पल नंबर फिफ्थ क्या कह रहा है। Find the time between 3 and 4 PM। ठीक है, देखो ध्यान से समझना, ये वॉच है आपके सामने, क्लॉक है। एक तो इसमें 3 से 4 के बीच में कोई टाइम है, अब ये पता नहीं कौन सा टाइम है। When the angle between hour hand, और उस स्थिति के अंदर, उस पोजीशन में, उस टाइम पर जो आर हैंड है और जो मिनट हैंड है, उन दोनों के बीच की जो डिग्री दे रखी है वो 50 डिग्री दे रखी है। ठीक है सर, समझ गए, कंसेप्ट समझ में आ गया, क्वेश्चन क्या कह रहा है। ठीक है, अब मेरी बात सुन। अभी तक अपन जो डिग्री जो निकालते थे, एंगल जो अपन निकालते थे, एक मिनट, जो अपन एंगल निकालते थे उस एंगल का फॉर्मूला क्या होता था सर? उस एंगल का फॉर्मूला होता था हमारे पास कि सर हम 11 इंटू किससे करते थे, मिनट से, माइनस 60 इंटू हम आवर्स लेते थे और डिवाइड में हम 2 लगा देते। अब आपको एक कंसेप्ट याद रखना है कि इसके ऊपर सर मोड लगा हुआ रहता है। क्या लगा हुआ रहता है? मोड लगा हुआ रहता है। ठीक है, पहले भी लगा हुआ रहता था, बट हाँ वो अपने काम का नहीं है। मोड लगाने से उससे कोई मतलब नहीं, डिग्री अपन निकालोगे तो वैसे पॉजिटिव निकालनी होती है अपन। ठीक है सर, अब देखो 3 से 4 के बीच में टाइम हो रहा है, थोड़ा दिमाग लगाना आपका। 3 से 4 के बीच में जो टाइम होगा वो 3, भाई तीन बज के ही तो होगा वो टाइम। अगर मैं आपको ऐसे समझाऊं भैया तो आ, तीन बज के पाँच मिनट होगा, तीन बज के दस मिनट होगा, तीन बज के ट्वेंटी मिनट होगा, थ्री ट्वेंटी होगा, थ्री थर्टी होगा, थ्री थर्टी फाइव होगा, यानी कुल मिला के टाइम जो है 3 के ऊपर आएगा। यानी मुझे एक तो चीज पता लग गई कि जो इसमें आर है ना वो तो 3 रहेगा, ये तो फिक्स हो गया। मिनट पता नहीं है, लेकिन अभी मिनट पता नहीं है। डिग्री मुझे पहले से गिवन है, देखो 50 डिग्री, तो मैं यहाँ डिग्री की जगह 50 डिग्री लिख देता हूँ। ठीक है सर, 11 इंटू मिनट की जगह एम छोड़ देता हूँ, ठीक है, और आर की जगह मैं 3 लिख देता हूँ, डिवाइड में कितना हो गया, गॉट it. ठीक है सर, ये अगर मोड हटा दूं यहाँ से तो इसके सामने जो वैल्यू उस पर प्लस माइनस साइन लग जाएगा, हाँ सर लग जाएगा, तो प्लस माइनस 50 हो गया ये। 11 into M minus one eighty divide by, ठीक है सर। अब इस क्वेश्चन में दो पार्ट बन गए, अब इस क्वेश्चन के दो पार्ट बन गए। कौन से दो पार्ट बन गए? पहला पार्ट, जब मैं टेकिंग पॉजिटिव 50, अगर मैं पॉजिटिव 50 लूं तो सॉल्यूशन क्या होगा, 11m minus one eighty divide by two उधर जाएगा, 100 हो गया ये तो, 180 को उठा के इधर लिया, 180 पॉजिटिव में हो गया और ये 11m हो गया। इसको ऐड करें, 100 100 200, 280 इक्वल्स टू 11m हो गया ये। ठीक है सर, डिवाइड करो, 280 डिवाइड बाय 11 करेंगे तो हमारे पास मिनट निकलेगा। मैं यहाँ पे रफली कर लेता हूँ मैं, एक मिनट भाई, एक मिनट, एक मिनट भाई, एक मिनट, हाँ भाई डिवाइड करो 11 से, 11 टू ज़ा टू टू, एट में से 2 गया सिक्स जीरो, इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव, फाइव कितना हो गया ये फाइव बाय इलेवन आ गया, कितना आया है twenty five, five by eleven मिनट हो गया। बताओ यहाँ तक समझ में आया कि हाँ सर। अब हम चाहें फाइव बाई इलेवन को कन्वर्ट कर सकते हैं मल्टीप्लाई सिक्सटी करके, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी थ्री हंड्रेड हो गया ये, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू एट जीरो इलेवन सेवन ज़ा सेवेंटी सेवन थ्री, फिर जीरो इलेवन टू ज़ा तो ट्वेंटी सेवन ही रहेगा। ठीक है सर, तो ट्वेंटी फाइव मिनट और ट्वेंटी सेवन सेकेंड अप्रोक्सीमेट बता रहा हूँ मैं, है ना, अभी लास्ट में फाइनल लिखूंगा सारा आंसर। अगला देखो, अब इसका सेकंड केस क्या है, taking minus fifty. Minus fifty कैसे लेंगे, इसी इक्वेशन के अंदर देखो आप, माइनस का फिफ्टी लिख दिया मैंने यहाँ पे, eleven M minus one eighty divide by two, उधर भेजा तो सर ये माइनस का हंड्रेड हो गया, ये वैल्यू उठ के इधर आएगी तो प्लस का वन एटी होगी ये वैल्यू, और इक्वल्स में इलेवन एम चल रहा है, वन एटी में से हंड्रेड जाएगा तो ओनली एटी बचेगा। ठीक है सर, इलेवन से डिवाइड करो आप इसको आप, है ना, एक मिनट एक मिनट, ये हटा रहा हूँ पूरा यहाँ से कैलकुलेशन, है ना, मल्टीप्लाई डिवाइड थोड़ा सा परफेक्टली करना, उनमें कहीं मिस्टेक मत कर देना वरना मामला सारा बिगड़ जाएगा। इलेवन सेवन ज़ा सेवेंटी सेवन, कितना बचा थ्री, थ्री बाय इलेवन, समझ में आया? हाँ सर आ गया। तो ये हो गया seven three by eleven minute की वैल्यू। लेकिन इसी वैल्यू को अगर हम थ्री बाई इलेवन को कन्वर्ट कर लेते हैं सिक्सटी से, वन एटी इलेवन वन ज़ा इलेवन सेवन जीरो इलेवन सिक्स ज़ा सिक्सटी सिक्स, फोर बचा पॉइंट लगाया जीरो, इलेवन थ्री ज़ा सिक्सटीन हो गया ये, सेवन मिनट और सिक्सटीन सेकेंड। अब देखो दो आंसर हो गए इसके, पहला आंसर तो ये फाइंड द टाइम बिटवीन, कितना टाइम होगा इनके बीच का, कितना टाइम होगा, तो सर टाइम तो वही रहेगा हमारे पास, find the time between three and four when the angle between this is, तो टाइम रहेगा तीन बज के, मतलब थ्री तो आपके पास आर है, है ना, और मिनट अगर मैं डायरेक्टली लिख दूं तो twenty five is to five by eleven लिख सकता हूँ, और वैसे लिखूं तो ट्वेंटी फाइव मिनट और ट्वेंटी सेवन सेकेंड, या तो मैं ऐसे लिखूंगा या फिर three is to three R twenty five five by eleven, या फिर मैं ऐसे लिखूंगा। दूसरा आंसर इसका जो रहेगा वो क्या रहेगा, थ्री तो आर, ठीक है, और सेवन मिनट, ठीक है, और सिक्सटीन सेकेंड। इसी के ऑब्लिक के अंदर मैं इसका आंसर ऐसे लिख सकता हूँ, three R seven three by eleven minute, समझे नहीं समझे? बिल्कुल समझ गए सर, बिल्कुल समझ गए। तो ये हो गया है आपका कंप्लीट दोनों आंसर, आया समझ में? तो इस टाइम के ऊपर जो है वो आपका डिग्री जो है वो 50 डिग्री रहेगा साहब। ओके, एग्जाम्पल फिफ्थ कंप्लीटेड। और कोई डाउट लगे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, मेल कर सकते हो GAJANAND ACADEMY at the rate Gmail dot com पर, और लाइक शेयर सपोर्ट फटाफट से यार प्लीज, ठीक है, गुड बाय।